दोस्तो आज इस पीडियो में मैं आप लोगों से बात करूँगा बेस्ट गैस स्टोब के बारे में क्योंकि गैस स्टोब हमारे किचन में सबसे ज़्यादा इस्तमाल बने वाला किचन अप्लाइंसिस पॉडक्ट है जिसका इस्तमाल करके हम अपने किचन में सभी तरह के कुकिंग करते हैं लेकिन दोस्तो एक best quality के gas stop खरिश्ट समय हमिसा हम लोगों को confusion होती है कि gas stop stainless steel वाला लेना चाहिए या फिर toughened glass top वाला auto ignition वाला लेना चाहिए या फिर non auto ignition वाला gas stop कितने burner का लेना चाहिए 2 burner, 3 burner या फिर 4 burner का और gas stop किस company का लेना चाहिए इसलिए दोस्तो आज इस वीडियो में मैं आपके सभी तरह के question एवं confusion को clear करके best gas stop in India 2023 के बारे में जनकारे दूँगा जिसके अंदर आपको low gas consumption और long life lasting देखने के लिए मिलेगी नमस्कार दोस्तो मैं हूँ विकास कुमार और आप देख रहे हैं फिपी एडवाइस यूटूब चैनल को तो आई दोस्तो इस वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तो अगर आप फिपी एडवाइस यूटूब चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं दोस्तों इंडियान मार्केट में दो टाइप के गैस स्टोप आते हैं, एक स्टेनल सस्टील गैस स्टोप आता है, दोसा टफन ग्लास टॉप गैस स्टोप आता है, लेकिन आज के टाइम में इंडियान मार्केट में जो सबसे ज़्याता गैस स्टोप बिकता है, वो बिकता है तफन-ग्लास-टॉप वाला गैस अस्टोर क्योंकि ये गैस टॉप देखने में काफी ज़्यादा इलेगेंट लगता जिससे की आपका केचिन का लूप काफी ज़्यादा इनहैंस हो जाता है और इस गैस स्टोर को बड़े ही आप अराम से इसे ज़्यादे कर सकते हैं यहां पे आपको सिर्फ और सिर्फ अस्टेनलेस अस्टील वाला ही गैस स्टोप खरिदना चाहिए क्योंकि यह काम अगर आप एक टफन ग्लास गैस स्टोप के उपर करेंगे तो उस गैस स्टोप का ग्लास टूटने की समभावना काफी ज़्यादा अधिक होगी तो यहां पे आपको एक स्टेनलेस अस्टील वाला ही गैस स्टोप खरिदना चाहिए क्योंकि यह भी काम अगर आप एक टफन ग्लास टॉप वाले गैस स्टोप के उपर करेंगे तो उस गैस स्टोप के ग्लास टूटने की समभावना काफी ज़्यादा अधिक होती है और इन काम उसे किसी भी गैस स्टोप कंपनी का ग्लास टूटता है तो उसकी वारांटी कंपनी कवर्ड भी नहीं करती है गैस स्टोप Auto Ignition और Non Auto Ignition दोनौ टाइप के आते हैं तो यहां पर आप किसी भी टाइप के गैस स्टोप को खरी सकते हैं क्योंकि दोनों ही type K gas stop के अंदर किसी भी तरह का कोई भी problem नहीं आता है जब भी आप gas stop को खरीते हैं उस समय उसके safety features को हमेशा आपको ध्यान रखना चाहिए इसलिए आपको हमेशा ISI mark वाला ही gas stop खरीतना चाहिए दोस्तों अगर आप एक toughen glass top वाला gas stop खरीते हैं उस समय आपको ध्यान रखना चाहिए कि उस gas stop के अंदर कम से कम 6 mm thickness का toughen glass top लगा हुआ हो gas stop के अंदर burner दो परकार के लगे हो आते हैं एक brass burner के साथ आता है दूसरा aluminium burner के साथ आता है तो यहाँ पर आपको सिर्फ और सिर्फ brass burner वाले gas stop खरीदने चाहिए क्योंकि brass burner वाले gas stop के अंदर flame blue कलर की निकलती है जिसमें heat की मातरा काफी ज़्यादा होता है और carbon की मातरा काफी कम होता है जिससे कि आपके बरतन काले नहीं करते हैं और आपका gas consumption भी काफी कम होता है इसके साथ ही आपके gas stop के अंदर aluminium का mixing tube लगा होना चाहिए इसके साथ ही आप जो gas stop खरीते हैं उसके अंदर MS powder coated rust proof pan supporter stand लगा होना चाहिए इसके साथ ही आपके gas stop के अंदर stainless steel tip tray लगा होना चाहिए दोस्तों अगर आपके घर के अंदर PNG यानि pipeline natural gas का connection है और उसके लिए आप एक नया gas stop खरीत कर लाते हैं तो आपको उस gas stop का installation PNG वाले को call करके कराना चाहिए या फिर आप जिस company के gas stop खरीते हैं उसका outside service center में call करके उसके इंजिनियर के द्वारे ही अपने gas stop का installation आपको करवाना चाहिए आई दोस्तों अब इस वीडियो में बात करते हैं best gas stop in India 2023 के बारे में और इन सभी best gas stop का best seller link आपको वीडियो description box में मिल जाएंगे अगर आप इन gas stop को online खरीतना चाहते हैं तो हमारे link को क्लिक करके खरीच सकते हैं बेस्ट gas stop की मेरी लिस्ट में नमबर 4 पे आता है milton premium gas stop इस gas stop के अंदर 2 burner, 3 burner और 4 burner के साथ देखने के लिए मिलते हैं और एक gas stop आता है MS powder coated dust proof black body के साथ जिसके उपर 6-7 thickness का colorful toughen glass top लगा हुआ मिलता है milton का एक gas stop आता है brass burner के साथ जिसमें आपको 2 burner के अंदर 1 medium और 1 small size के burner लगे हुए मिलते हैं एक गैस अस्टोब आता है अलमोनियम मिक्सिंग ट्यूब के साथ और इसके अंदर आपको MS Powder Coated Rush Proof Pen Supporter Stand मिलता है और एक गैस अस्टोब आता है एक गैस अस्टोब के अंदर एक गैस अस्टोब के अंदर एक मीडियम साइज की बर्नर और एक स्मॉल साइज की बर्नर मिलते है वहीं पर थ्री बर्नर के गैस अस्टोब के अंदर एक मीडियम साइज की बर्नर और टू अस्मॉल साइज की बर्नर मिलते हैं वहीं पर फोर बर्नर के गैस अस्टोब के अंदर टू मीडियम साइज की बर्नर और टू अस्मॉल साइज की बर्नर आपको मिलते है Sunflame का ये gas stove आता है Almonium Mixing Tube के साथ और इसके अंदर आपको MS Powder Ported Rust Proof Pen Supporter Stand देखने के लिए मिलता है और ये gas stove आता है Stainless Steel Dip Tray के साथ और Sunflame का ये gas stove आता है ISI Mark के साथ और इसके अंदर आपको Backlight के Knob देखने के लिए मिलते हैं Sunflame के इस gas stove को आप खरिद पाएंगे 3 burner वाले साइज को इस समयट 3800 रुपीज में और Sunflame Company आपको देगी 2 येर की comprehensive warranty Best gas stove की मेरे लिस्ट में No.2 पर आता है Prestige Iris gas stove इस gas stove के अंदर 2 burner, 3 burner और 4 burner के साइज आपको मिलते हैं और ये gas stove आता है MS powder coated, 1 rust proof वडी के साथ जिसके उपर 6 mm ठिकनिस का टफन ग्लास टॉप लगा हूआ मिलता है Prestige का ये gas stove आता है brass burner के साथ जिसमें आपको 2 burner के gas stove के अंदर एक medium size के burner और एक small size के burner मिलते हैं प्रेस्टिज का ये गैस अस्टोब आता है MS powder coated rust proof fan supporter stand के साथ और इसके अंदर आपको aluminium के mixing tube लगे हुए मिलते हैं प्रेस्टिज का ये गैस अस्टोब आता है stainless steel dip tray के साथ ये गैस अस्टोब आता है ISI mark के साथ और इसके अंदर आपको back light के knob देखने के लिए मिलते हैं प्रेस्टिज के इस गैस अस्टोब को आप इससे में खरीद पाएंगे 3 burner वाले size को 3800 रुपिज में और प्रेस्टिज कंपनी आपको देगी 2 year की comprehensive warranty बेस्ट गैस स्टोब की मेरे लिस्ट में नमबर 1 पर आता है एलिका एलिका के इस गैस स्टोब के अंदर 2 burner, 3 burner और 4 burner के size आपको देखने के लिए मिलते हैं और एक गैस स्टोब आता है MS powder coated rust proof black body के साथ जिसके उपर एलिका ने 6-7 thickness का toughened glass top लगाया है और एक गैस स्टोब आता है brass burner के साथ जिसमें आपको 2 burner के गैस स्टोब के अंदर 1 medium size के burner और 1 small size के burner लगे हुए मिलते हैं वहीं पर 3 burner के गैस स्टोब के अंदर आपको 2 medium size के burner और 1 small size के burner लगे हुए मिलते हैं वहीं पे फोर बर्नर के गैस स्टोब के अंदर two medium size के brass burner और two small size के brass burner लगे हुए मिलते हैं, हिलिका का ये गैस स्टोब आता है almonium mixing tube के साथ, और इसके अंदर आपको MS powder coated rust proof pan supporter stand देखने के लिए मिलता है, और ये गैस स्टोब आता है stainless steel dipte के साथ, एलिका का ये गैस स्टोब आता है ISI mark के साथ और इसके अंदर आपको back light के knob देखने के लिए मिलते हैं, और इस गैस स्टोब के अंदर 360 degree survival nozzle मिलता है, जिससे आप अपने जरूरत कमशार कहीं पे भी adjust करके gas pipe को बड़े आराम से लगा सकते हैं, एलिका के इस गैस स्टोब को इस समय खरीद पाएंगे 3 burner वाले साथ को 3500 रूपिज में और एलिका कमपनी आपको देगी 2 येर की comprehensive warranty, इस गैस स्टोब की quality के बारे में बात करें तो इसकी quality according to price आपको काफी अच्छी मिल रही है, इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, आगे की वीडियो देखने के लिए हमारे यूटूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो की जनकारी अगर आपको अच्छे लेगे हैं तो फ्लीज आप इस वीडियो को like और share ज़रूर करें, थाइंक्यू, धन्यवाद